नमस्कर दोस्तों स्वागत है आपको एक बड़ फिर से AS Maths Academy में दोस्तों आज लेकर आये हूँ आपके लिए जून 2018 में होने बाली सबसे बड़ी पांच भरतियां दोस्तों इन भरतियों में आपको ध्यान से देखना है और इस वीडियो को लाक्ष तक देखीगा और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को जादा से जादा सेर कीजेगा दोस्तों और बिल्कुल देर मत करना बिल्कुल जैसे ही आप वीडियो देखो बैसे ही आप वेपसाइट को उपन कीजेगा और फॉम को तुरंद भर दीजेगा दोस्तो चलिए बात कर लेते हैं, सबसे पहले RPF भरती 2018 दोस्तो, RPF भरती 2018 में Constable और Sub Inspector दो पोस्ट हैं दोस्तो, Constable में 8619 हैं और Sub Inspector में 1120 पोस्ट हैं दोस्तो सेलली की बात करेंगे दि हम इधर पे तो Constable में 31,270 हमारे लिए Total बेतन हैं, इसमें Basic सेलली पिलस HRA 24% पिलस DA 4% और TA सभी Included हैं दोस्तो, अब Sub Inspector की बात करेंगे दोस्तो, तो Sub Inspector में 99,000 Approximate यहां पर सेलली बताई गई हैं दोस्तो, तो एक काफी अच्छी सेलली है Sub Inspector में दूसरी भरती दोस्तो यहां पर किलर्क की दी गई है यानि किलर्क में आपको 11,255 पुस्त हैं इसमें दोस्तो, All India Students can apply यानि All Over India का कहीं का भी हो, किसी भी State का students हो वो इसमें apply कर सकता है दोस्तो, इसमें qualification आपके लिए 12th pass होना चाहिए और computer certificate आपके पास होना बहुत जर भी आप भर सकते हैं सेलेक्षिन प्रोसेस की बात करेंगे दोस्तों तो सेलेक्षिन प्रोसेस इसमें रिटेन एक्चाम होगा कंप्यूटर वेस्ट टेस्ट भी होगा इसकी जानकारी संपूर्ण जानकारी मिलने के लिए आपको rsmssv.rajistan.government.in पर आप चेक कर सकते हैं दोस्तों इसी परकार से अब हम जो next वेकेंसी की बारे में बात करेंगे वो है इसरो भरती 2018 दोस्तों इसरो भरती 2018 में आपको education qualification सिर्फ 12th past भी जरूरी है और graduation भी जरूरी है लास्ट डेट इसकी दोस्तों 8 जून है तो बिलकु देरी म government.in पर बिलकुल login कीजेगा और जरूर इसके बारे में सतारी detail जा नहींगा और next बात करेंगे दोस्तों हम SBI वेकेंसी 2018 के बारे में तो last date इसकी दोस्तों 2 जून 2018 है इसमें qualification आपको post graduate बहुना बहुत जरूरी है SBI official website पर आप देख सकते हैं दोस्तों इसको आसानी से next जो की बात करने वाले दोस्तों वो है 5 मां नंबर की है जो librarian के लिए इसमें भी हम all over इंडिया के कहीं भी कोई भी रेज का students हो बो बिलकुल इसमें apply कर सकता सैल इसमें 65, 64,000 approximate level 10 के लिए इसमें age limit की बात करेंगे दोस्तों तो 18-40 वाले selection process भी आपको return test होगा जिसमें rsmssv.rajistan. government.in पर आप देख सकते हैं और इसकी form की date है जो दोस्तो 27 जून से 28 जून से 28 जूलाई 2018 तर रहेगी तो दोस्तों इस सारी vacancy की बात कर लिए हमने जून में होने वाली यह दोस्तों तो आपकी जून माय में होने वाली है सभी 5 सबसे बड़ी भरती हैं तो आप ध्यान से अधितर स्टूडेंट्स को इसके बारे पता नहीं होगा तो वीडियो को शेर कीजेगा लाइक कीजेगा और दोस्तों और जिन की सभी की website पर जाके आप आज ही form फिल कर सकते हैं मिलता हूं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में